आप सभी को मेरे तरफ से नमस्कार। आज हम लोग निष्ठामूर्ति कस्तूरबा का जो प्रश्न अभ्यास है, इसके जो अनुच्छेद है, अनुच्छेद के नीचे जो प्रश्नोत्तर है, उसके प्रश्नों का व्याख्या और उसका अर्थ पढ़ेंगे। और जहाँ तक <clears throat> पाठ की बात है, पाठ अपने खुद आप स्वतः अध्ययन कर सकते हैं, क्योंकि मैं जो भी वीडियो बना रहा हूँ परीक्षा के दृष्टिकोण से मैं बना रहा हूँ, जो ज़रूरी है, क्योंकि पाठ से जो व्याख्या आता नहीं है, जो भी व्याख्या आता है अभ्यास के प्रश्नों से ही आता है, तो पाठ आप चाहें तो स्वतः पढ़ सकते हैं। आइए देखिए, प्रश्न नंबर एक है, विस्तृत उत्तरीय प्रश्न। निम्नलिखित गद्यांशों में रेखांकित अंशों की व्याख्या तथा तथ्यपरक प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो इसमें देखिए, जो ये पैराग्राफ है, पैराग्राफ में कुछ अंडरलाइन किया हुआ है और इसके नीचे तीन प्रश्न है, तो इसके बारे में हम फोकस करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ प्रश्न जो लिखा हुआ है, उपयुक्त गद्यांश के पाठ एवं लेखक का नाम लिखिए। तो पाठ का नाम आप जानते हैं, निष्ठामूर्ति कस्तूरबा, और लेखक का नाम काका कालेलकर। ये आपका उत्तर हो जाएगा कि पाठ का नाम आपका हो जाएगा निष्ठामूर्ति कस्तूरबा और लेखक का नाम काका कालेलकर। दूसरा प्रश्न है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो रेखांकित अंश देखिए, लिखा है, चाहे दक्षिण अफ्रीका में हो या हिंदुस्तान में, सरकार के खिलाफ लड़ाई के समय जब जब चरित्र का तेज प्रकट करने का मौका आया, कस्तूरबा हमेशा इस दिव्य कसौटी में सफलता पूर्वक पार हुई हैं। देखिए इसका व्याख्या कैसे लिखेंगे। कवि काका सॉरी लेखक काका कालेलकर कहते हैं कि चाहे दक्षिण अफ्रीका की बात हो या फिर हिंदुस्तान की बात हो, दक्षिण अफ्रीका सरकार के खिलाफ या हिंदुस्तान सरकार के खिलाफ जब भी लड़ाई हुई और जब चारित्र तेज प्रकट करने का मौका आया, मतलब अपने चारित्रिक सद्गुणों को प्रकट करने का मौका आया, तो कस्तूरबा हमेशा इस कसौटी पर सफलतापूर्वक पार हुई। तो कस्तूरबा गांधी हमेशा इसकी कसौटी पर सफलतापूर्वक पार हुई, अर्थात वह हमेशा सरकार के खिलाफ जो लड़ाई लड़ी, जो आंदोलन की, उसमें वह सफल हुई। ये इसका व्याख्या होगा। इसके बाद जो तीसरा प्रश्न है, किस योग्यता के कारण सारा राष्ट्र कस्तूरबा की पूजा करता है? तो इसका जो उत्तर होगा यहाँ सबसे नीचे जो यहाँ दिया हुआ है, इस तरह के विविध लोकोत्तर योग्यता के कारण आज सारा राष्ट्र कस्तूरबा की पूजा करता है। देखिए यहाँ लिखा हुआ है, इसका उत्तर यही हो जाएगा कि लोकोत्तर योग्यता के कारण आज सारा राष्ट्र कस्तूरबा की पूजा करता है। आशा है कि यह आपके समझ में आ गया होगा। और जहाँ तक रेखांकित अंश की बात है, मैं आपको इसके पहले भी वीडियो में बता चुका हूँ कि जो मैं बता रहा हूँ कोई ज़रूर नहीं कि यही आप लाइन बाय लाइन याद करें, आप व्याख्या अपने शब्दों में भी कर सकते हैं, बशर्ते उसका मूल भाव नहीं बदलना चाहिए। आइए ख देखते हैं। ख में पहला प्रश्न है, उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। संदर्भ का मतलब पाठ का नाम और लेखक का नाम, जैसा पहले मैं बताया हूँ, आप इसको लिख लीजिएगा। रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। रेखांकित अंश क्या है? दुनिया में दो अमोघ शक्तियां हैं, शब्द और कृति। इसमें कोई शक नहीं कि शब्दों ने सारी पृथ्वी को हिला दिया, किंतु अंतिम शक्ति तो कृति की है। ये इसका रेखांकित अंश है। अब इसका व्याख्या कैसे करेंगे? लेखक का कहना है कि दुनिया में दो अमोघ मन होता अचूक, दुनिया में दो अचूक शक्तियां हैं। एक शक्ति है शब्द की शक्ति और दूसरी दूसरी शक्ति है कृति की शक्ति। आगे कहते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है कि शब्दों की शक्ति ने सारी पृथ्वी को हिला दिया है। माने शब्दों में ऐसा तेज होता है, ऐसा ओज होता है कि शब्दों के द्वारा हम पूरी दुनिया को अपने बस में कर सकते हैं, जैसा कि स्वामी विवेकानंद जी ने अमेरिका में जाकर के केवल शब्द की शक्ति के द्वारा ही पूरे अमेरिका वासियों को अपने बस में कर लिया। किंतु अंतिम शक्ति तो कृत्य की है। कृत्य का मतलब होता है रचना, सृजन। लेकिन अंतिम शक्ति सृजन की होती है, क्योंकि सृजन हमेशा हमेशा बरकरार रहता है और सृजन में हमेशा नवीनता रहती है। वह किसी का बोला हुआ, किसी का लिखा हुआ या यूं कहिए किसी का चुराया हुआ शब्द नहीं होता है, वह खुद का उद्गार होता है, खुद के अंतःकरण की निकली हुई वाणी होती है। इसलिए अंतिम शक्ति कृत्य की शक्ति होती है। इस तरह से आप इसका व्याख्या लिख लेंगे। आशा है आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि दोबारा दोहराने पे वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, तो आप वीडियो को रोक रोक करके आप जो भी मैं बताया हूँ उसको आप लिख लीजिएगा। तीसरा प्रश्न है, कस्तूरबा कैसी महिला थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा कि कस्तूरबा के अंदर आर्य सती स्त्रियों के सारे सद्गुण थे और उनके अंदर कौटुंबिक सद्गुण कूट कूट करके भरे हुए थे। क्योंकि इसका उत्तर इसमें है नहीं, पाठ को जब पढ़ेंगे तो मिलेगा, तो ये जो पैराग्राफ इसमें इसका उत्तर नहीं है, तो आप ऐसे ही लिख देंगे कि कस्तूरबा गांधी आर्य सती स्त्री के अंदर, कस्तूरबा गांधी के अंदर आर्य सती स्त्री के जो भी सद्गुण थे वो उनके उनके अंदर विद्यमान थे और कौटुंबिक सद्गुण उनके अंदर कूट कूट करके भरा हुआ था। चौथा है, शब्द और कृत्य का अर्थ स्पष्ट कीजिए। जैसा कि मैं बता दिया हूं, शब्द का मतलब जो हम वाणी के द्वारा बोलते हैं वो शब्द है। आकृति का मतलब होता है जो हम अपने विचारों से सृजन करते हैं, हम अपने विचारों से जो सृजित करते हैं, जो नए शब्द का चुनाव करते हैं, यानी यूं कहिए कि जो नई रचना करते हैं उसको हम कृत्य कहते हैं। और जो हम वाणी के द्वारा व्यक्त करते हैं वह अपना शब्द नहीं हो सकता, किसी और का भी शब्द हो सकता है, तो उसको हम शब्द बोलते हैं। यानी वाणी द्वारा जो प्रकट किया जाता है वो शब्द है, और जो विचारों द्वारा सृजित किया जाता है वो कृति है। आशा है कि क्लियर हो गया होगा इसका अर्थ। गांधी जी ने किसकी उपासना की? तो इसके पैराग्राफ में ही है कि महात्मा गांधी ने इन दोनों शक्तियों की असाधारण उपासना की। अर्थात इसका उत्तर हो जाएगा कि गांधी जी ने शब्द और कृति दोनों शक्तियों की उपासना की। अब आइए गौ देखते हैं। उपर्युक्त गद्यांश के पाठ एवं लेखक का नाम, अर्थात वही संदर्भ लिखना है, आप इसको लिख लीजिएगा। रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो रेखांकित अंश देखिए क्या है। स्वभावसिद्ध कौटुंबिक सद्गुण व्यापक किए और उनके जोरों पर हर समय जीवन सिद्धि हासिल की। सूक्ष्म प्रमाण में या छोटे पैमाने पर जो शुद्ध साधना की जाती है। तो इसमें कस्तूरबा गांधी के जो गुण हैं उन पर प्रकाश डाला गया है इस अंश में। लेखक कहते हैं, काका कालेलकर जी कहते हैं कि स्वभाव सिद्ध सद्गुण, कौटुंबिक सद्गुण व्यापक किए और उनके जोरों पर हर समय जीवन सिद्धि हासिल की। मतलब बा बा कस्तूरबा गांधी को संबोधित है, जिसको माता कहा जाता है। माने बा के अंदर कौटुंबिक सद्गुण कूट कूट करके भरे हुए थे, जो कुटुंब को चलाने के लिए, परिवार को चलाने के लिए, परिवार में एकता स्थापित करने के लिए जितने भी सद्गुण होने चाहिए वो सारे सद्गुण उनके अंदर व्याप्त थे और उसी के आधार पर वह जीवन की सारी सिद्धियों को हासिल कर ली। मतलब उसी के आधार पर उनको मान सम्मान प्रतिष्ठा, यहाँ तक कि सरकार को अपने आगे झुकाने की भी काबिलियत उनके अंदर थी, तो कौटुंबिक सद्गुण के माध्यम से ही थी।
आगे कहते हैं, सूक्ष्म प्रमाण में या छोटे पैमाने पर जो शुद्ध साधना की जाती है, मतलब वो सूक्ष्म प्रमाण में हो या छोटे पैमाने पर हो, लेकिन जो शुद्ध साधना की जाती है उसी का तेज लोकोत्तर होता है। मतलब जो छोटे-छोटे चीज़ों पर ध्यान दिया जाए, छोटे-छोटे प्रमाण प्रस्तुत करके और किसी भी बात को सत्य सत्य सिद्ध किया जाए, वही शुद्ध साधना होती है और उसका तेज लोकोत्तरी होता है, मतलब संसार से अलग होता है, वह अलौकिक होता है। तो मैं पूरा विस्तार से बताया हूँ, आप इसको अपने भाषा शैली में शॉर्ट में भी लिख सकते हैं, सूक्ष्म रूप में भी लिख सकते हैं, बशर्ते इसका मूल भाव नहीं बदलना चाहिए। तीसरा प्रश्न है, चरित्रवान मनुष्य को अपनी शक्ति का क्या करना चाहिए? तो कहते हैं सबसे नीचे के लाइन में इसका अर्थ है, देखिए, चारित्रवान मनुष्य को अपनी शक्ति का सिर्फ गुणाकार ही करने का होता है। तो यही इसका आपका उत्तर होगा, तो इसको लिख लेंगे बना करके। चारित्रवान मनुष्य को अपनी शक्ति को हमेशा गुणाकार करते रहना चाहिए। ठीक है, अगला देखिए आपका जो चौथा प्रश्न है, चौथा प्रश्न है, चरित्रवान व्यक्ति की क्या विशेषता होती है? तो चारित्रवान व्यक्ति की विशेषता के बारे में वर्णन किया गया तो बहुत लंबा हो जाएगा, बस आप एक लाइन में अगर आप लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिएगा। चारित्रवान व्यक्ति के अंदर समस्त मानवीय विशेषताएं होनी चाहिए या समस्त मानवीय विशेषताएं होती हैं। पांचवा, किस साधना का तेज लोकोत्तरी होता है? तो जो पैराग्राफ का जो अंतिम वाक्य है, जो अंतिम वाक्य मतलब रेखांकित अंश का जो अंतिम वाक्य है, जो शुद्ध साधना की जाती है उसका तेज लोकोत्तरी होता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा, मतलब शुद्ध साधना का तेज लोकोत्तरी होता है। तो इस तरह से आपका ये तीन ही अनुच्छेद है इसमें, क ख ग, यह तीनों अनुच्छेद आपका कंप्लीट होता है। और आशा है कि इससे आपको लाभ जरूर मिला होगा। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो और यहीं से आपको सारा वीडियो प्राप्त करना चाहते हैं एक ही प्लेटफार्म से, सभी भागों का गद्य, पद्य, संस्कृत, व्याकरण या फिर शब्द रूप या एकांकी, जो कुछ भी है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसका नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहेगा और मेरे इस चैनल पे सारा का सारा मटेरियल उपलब्ध है। आप सभी लोगों को एक बार पुनः बहुत बहुत धन्यवाद। आप वीडियो कब तक देखें इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।